हेलो दोस्तों तो आज की वीडियो में हम शुगर पेशेंटों को दी जाने वाली दवाइयों के बारे में चर्चा करेंगे और इसके इसमें दवाइयों के फार्मूले को देखकर दवाई के यूज के बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप शुगर में इस्तेमाल की जाने वाली सभी मेडिसिन को आसानी से पहचान पाएंगे। तो diabetes में हमारे ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, जिसको हमें कम करने के लिए कुछ मेडिसिन का यूज करना पड़ता है। तो यह जो मेडिसिन होती हैं यह दो तरह से कार्य करती हैं। पहली पहली मेडिसिन हमारे बॉडी में इंसुलिन के सिक्रेशन को बढ़ा देती है, जिससे इंसुलिन ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल देता है। और दूसरी मेडिसिन जो हमारे ग्लूकोज के प्रोडक्शन को घटा देती हैं। तो इन्हीं दोनों टाइप्स की मेडिसिन के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब हम टाइप वन की मेडिसिन के बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि वह मेडिसिन जो बॉडी में इंसुलिन के सिक्रेशन को बढ़ा देती हैं। तो यहाँ पर हमने पांच सफिक्स लिए हैं जो मेडिसिन के लास्ट में यूज किए जाते हैं, जैसे माइड, जाइड, नाइड, राइड और ग्लिप्टिन। तो सफिक्स ऐसे वर्ड्स होते हैं जो किसी भी मेडिसिन के फार्मूले के लास्ट में यूज किए जाते हैं। जिन मेडिसिन के लास्ट में ये वर्ड देखने को मिलते हैं, माइड, जाइड, नाइड, राइड और ग्लिप्टिन, आप तो आप समझ जाइएगा कि यह मेडिसिन ब्लड में इंसुलिन के सिक्रेशन को बढ़ाने का कार्य करती है, जो कि हमारे diabetes की टैबलेट या फिर दवाइयाँ होती हैं। तो हम एक एक करके सभी सफिक्स को समझ लेते हैं, जिसमें पहला ग्लिप्टिन के सभी एग्जाम्पल्स को समझ लेते हैं, जिसमें सीटाग्लिप्टिन, बिल्डाग्लिप्टिन, एलोग्लिप्टिन और लीनोग्लिप्टिन। तो इन सभी के लास्ट में ग्लिप्टिन वर्ड का प्रयोग किया गया है। तो अब आप समझ सकते हैं कि जिन मेडिसिन के लास्ट में ग्लिप्टिन वर्ड आता है वह मेडिसिन diabetes में यूज की जाती हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर पिक्चर लगाई हुई है, जो कि है जनोबिया हंड्रेड की, जिसका साल्ट नेम सीटाग्लिप्टिन होता है, यानी यह मेडिसिन diabetes के लिए यूज की जाती है। तो अब हमारे अगले सफिक्स वर्ड हैं माइड, जाइड, नाइड और राइड। तो ये भी ऐसे मेडिसिन होते हैं जो कि इंसुलिन के सिक्रेशन को बढ़ाने का कार्य करती हैं। तो यहाँ ये टोटल सात साल्ट नेम है, जिसमें दो दो के लास्ट में माइड, दिया हुआ है और उसके बाद जाइड और नाइड और लास्ट में इसमें राइड दिया हुआ है। तो आप इस तरह पहचान पाएंगे कि ये सभी मेडिसिन diabetes के लिए यूज की जाती हैं। तो यह सभी ऐसे फार्मूले या ड्रग साल्ट होते हैं जो कि diabetes ki medicine में यूज किए जाते हैं। अब हम type 2 मेडिसिन की बात करें तो यह मेडिसिन ग्लूकोज के बनने को ही कम कर देती है, यानी ग्लूकोज के प्रोडक्शन को ही रोक देती है। तो इसका बहुत ही कॉमन साल्ट नेम होता है जो कि है मेटफॉर्मिन, जो कि diabetes में वर्क करता है। तो इसका ब्रांड नेम ग्लाइकोमेट होता है, जिसमें मेटफॉर्मिन साल्ट यूज किया जाता है। तो हमने देखा था जनोबिया, जो कि मेडिसिन का ब्रांड नेम होता है, वह इसके जस्ट ऊपर सीटाग्लिप्टिन लिखा हुआ है, जो कि साल्ट नेम होता है। तो हमें मेडिसिन में यही देखना होता है, क्योंकि इसी से हम मेडिसिन के वर्क को पहचान पाते हैं। तो तो ये थी दोस्तों हमारी वीडियो। उम्मीद है यह जानकारी आपको पसंद आई होगी और हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।